नमस्ते, आज हम फिर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट विषय पे फिर चर्चा करने आए हैं और ये चर्चा आज है फाइब्रॉएड। फाइब्रॉएड यानी बच्चेदानी की गठान और किस तरीके से फाइब्रॉएड से Infertility जुड़ा हुआ है, निसंतानता, इसके बारे में कुछ बात करेंगे। देखिए, आमूमन जो फाइब्रॉएड है ये तीन प्रकार के होते हैं। आइए समझिए किस तरीके से। Subserosal fibroid, intramural fibroid and submucosal fibroid. Subserosal fibroid का मतलब वो बच्चेदानी की ऊपरी तरफ है, वो अपने बच्चेदानी के अंदर के त्रिकोणीय आकार को डिस्टर्ब नहीं कर रहा। इंट्राम्यूरल फाइब्रॉएड यानी वो बच्चेदानी की मांसपेशियों के बीच में है। कई बार ये फाइब्रॉएड बच्चेदानी की जो ये त्रिकोणीय अंदर की आकार है, जहाँ बच्चे को चिपकना है, उस लाइनिंग को डिस्टॉर्ट कर सकता है। और थर्ड, सबम्यूकोसल फाइब्रॉएड, ये सबसे ज़्यादा परेशानी दे सकता है माँ बनने में। ये फाइब्रॉएड बच्चेदानी की अंदर की तरफ रहता है। तो जैसा हम समझे, जो फाइब्रॉएड बच्चेदानी की अंदर की तह को बिगाड़ रहा हो या उसकी लाइनिंग को डिस्टर्ब करके उसका शेप खराब कर रहा हो, वो फाइब्रॉएड डेफिनेटली संतानहीनता का कारण हो सकता है। लेकिन जब भी एक कपल को इवैल्यूएट किया जाता है तो उसमें कंपोजिटिवली ये भी देखा जाता है कि क्या सिर्फ फाइब्रॉएड ही एक कारण है या कुछ एडेड फैक्टर्स भी हैं, जैसे पुरुष की रिपोर्ट में कोई समस्या, अंडे बनने की प्रक्रिया में कोई समस्या। अब जब हम एज अ डॉक्टर ये देखते हैं कि सबम्यूकोसल फाइब्रॉएड है बच्चेदानी के अंदर की तरफ, तो उस फाइब्रॉएड को ऑपरेट करके निकालना पड़ता है। अब जब हमने टेस्ट किए और हमने देखा कि औरत के शरीर में सबम्यूकोसल फाइब्रॉएड है, यानी उस त्रिकोणीय आकार के अंदर, तो जाहिर सी बात है कि जब बच्चा यहाँ चिपकेगा तो ये फाइब्रॉएड उस बच्चे के इम्प्लांटेशन, उसके ब्लड फ्लो को डिस्टर्ब करके वो बच्चे की प्रेगनेंसी आने की संभावना कम कर देता है। इसलिए सबम्यूकस फाइब्रॉएड को हमें हमेशा निकाल के आगे प्रेगनेंसी प्लान करनी पड़ती है। इंट्राम्यूरल फाइब्रॉएड जो होते हैं, अगर वो अपने आकार को डिस्टर्ब नहीं कर रहे, साइज में छोटे हों, तो हम उनके साथ ही प्रेग्नेंट हो सकते हैं, उन्हें निकालने की ज़रूरत नहीं होती। अगर इंट्राम्यूरल फाइब्रॉएड अपने इस त्रिकोणीय आकार को टच कर रहा है या डिस्टर्ब कर रहा है या उसकी साइज़ लगभग 5 सेंटीमीटर से ऊपर है, तो उस स्थिति में भी हम उसको निकालने की सलाह देते हैं। फाइब्रॉएड एक ऐसी कंडीशन है जिनके लिए हमें Infertility के साथ अगर जुड़ी है तो उनके लिए ऑपरेशन एक बेस्ट तरीका है। आज के आधुनिक युग में वो लैप्रोस्कोपिकली या हिस्टेरोस्कोपिकली मायोमेक्टमी की जाती है, डिपेंडिंग अपॉन the location कि फाइब्रॉएड कहाँ स्थित है, और इसके रिकवरी रेट्स बहुत अच्छे हैं और ना इस ऑपरेशन के बाद माँ बनने की क्षमता भी बहुत अच्छी हो जाती है।